Thank you thank you Bela ji, आप लोगों का शुक्रिया। आज जो ये मुल्क की यूथ मेरे साथ है, आप जो मेरी ऑडियंस है पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर जहां जहां लोग मुझे देख रहे हैं, ladies gentleman, boys and girls, uncle and aunties, दोस्तों, बुजुर्गों, खवातीन, हजरात, हजरात, खवातीन, अस्सलाम वालेकुम एंड welcome to हद कर दी विद Momin Saqib. अब 11 बजे, thank you thank you, ये ताली तो चलती रहेगी, मुझे आप लोग अपनी दुआओं में याद रखिएगा। 11 बज गए हैं, आप समा पे आ गए हैं। अब 11 से 12 का वक्त हमारा है, इसमें हम एक दूसरे के साथ हैं, बातें होंगी हंसी की, मजाक की, आपकी, मेरी, दुनिया की, प्यार की, मोहब्बत की, और मेरे गेस्ट के बारे में जिनसे हम बहुत कुछ सीखेंगे, लेकिन एंटरटेन भी होंगे और आप लोग पूछेंगे सवाल। और एक मज़े की बात बताऊं, आप लोगों को अगर लगता है ना कि मेरी एनर्जी बहुत ज़्यादा है तो वेट, क्योंकि आज के जो मेरे गेस्ट हैं इनके सामने मेरी एनर्जी क्या है, इनके आने से शो की एनर्जी टेन टाइम ज़्यादा हो जाएगी। ये एक होस्ट हैं, एक actor हैं, वीजे रह चुके हैं, आरजे रह चुके हैं, और तो और डीजे वाले बाबू भी रह चुके हैं। फैशन में इनकी जैसी कोई मिसाल नहीं, कॉमेडी में इनका कोई जवाब नहीं, इनको देख के फिसले मोहल्ले की हर हसीना। Please welcome the one and only Ali Safina. Ali भाई आए आए।
बहुत शुक्रिया, thank you very much. अस्सलाम वालेकुम सबको। बहुत खुशी हुई है यार, कितना अच्छा आपने मुझे इंट्रोडक्शन दिया है और मुझे ऐसे लगा कि मैं पहली दफ़ा इधर नहीं आ रहा, बल्कि मैं इन सबको बड़े अरसे से जानता हूँ।
अली भाई, ये आप जानते हैं, ये तो आपको बहुत अरसे से जानते हैं, आप शायद इनको नहीं जानते।
हाँ, पहले जैसे आप कह रहे थे कि यकतरफा मोहब्बत थी, अब ज़रा टू वे हो गई है।
ये इस शो में थ्री वे है, आप, मैं, ये हम तीनों मिलके।
क्या बात है।
और मैं मजे की बात बताता चलूं, अली भाई एक होस्ट भी रह चुके हैं और इनके होस्टिंग स्किल्स की तो क्या ही बात है, तो आज का शो यही होस्ट करेंगे।
अच्छा फिर भाई तुम इधर आ जाओ, चलो बैठ जाओ फिर, चलो तुसी आज आज ईजी हो जाओ।
फाइन, मैं छुप जाना, इन्हां नूं तुसी welcome कर दियो, आज इजी हो जाता।
हाँ जी, ख़वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है Ali safina. आज हद कर दिया आपने इस शो को आप देखेंगे मेरे थ्रू, ऑब्वियसली मेरी नज़रों के थ्रू, मेरी बातों के थ्रू, क्योंकि हमारा जो गेस्ट है आज वो आपका पुराना होस्ट है और उस होस्ट का मसला ये है कि वो बहुत बोलता है और बोल बोल के आज तंग आ चुका है और आज हम उसे देंगे थोड़ा सा ब्रेक।
हाँ। तंग आ चुका है।
ਇਸੇ ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹ ਸ਼ਾਹ ਮੰਗਵਾਓ, ਕੌਫੀ ਸ਼ਾਫੀ ਮੰਗਵਾਓ, ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੀ ਆਡੀਅੰਸ ਨਾਲ।
डन डन,
ਹਾਂਜੀ, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ ਬਈ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ?
आए ठीक,
ठीक, वेरी गुड। मोमिन से मेरी लास्ट मुलाकात हुई थी कोई तीन साल पहले ह्यूस्टन में, हम किसी अवार्ड सेरेमनी के लिए उधर गए थे और मिलते ही मोमिन वाहिद बंदा मुझे ऐसे लगा जिसके साथ मुझे एनर्जी का बिल्कुल भी डेफिसिट नहीं फील हुआ।
बिल्कुल।
और भी दसा, हो भी दसा, हाँ
हुण पहला एक एक चीज मैं ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ पूछनी है, आप लोगों को आज अली भाई के बारे में बहुत कुछ पता चलेगा, इवन दो होस्ट नहीं है, माशाल्लाह हमारे ब्रदर मुल्तान से हैं और आप लोगों ने पूछा नहीं इनसे क्या सोहन हलवा नहीं लेके आए हमारे लिए?
हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह।
ਭਾਈ ਖੁਦ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਸੀਂ ਐਡੇ ਸਵੀਟ ਹੈਗੇ ਹੋ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਹਲਵਾ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ।
यार वो हलवा असल में ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ, ਅੱਜਕੱਲ੍ਹ ਮੈਂ ਮੁਲਤਾਨ ਮੈਂ ਗਿਆ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਤੇ ਉਧਰ ਜਾਕੇ ਇੱਕ ਗੱਲ मुल्तान जाने से पहले भी मैं एक और बात इंपॉर्टेंट करनी है।
ਕਰ ਦਿਓ, ਕਰ ਦਿਓ।
ਯਾਰ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸੋਚਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਰਹਿਣਾ ਕਰਾਚੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਂ ਹੈਗਾ ਮੁਲਤਾਨ ਦਾ ਯਾਨੀ ਪੰਜਾਬ ਦਾ।
ਸਹੀ, ਬਿਲਕੁਲ,
ਮੈਂ ਕਰਾਚੀ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਉਧਰ ਮੇਰੇ ਕੁਝ ਦੋਸਤ ਬਣੇ ਜਿਹੜੇ ਪਠਾਨ ਸੀ, ਉਹ ਪਠਾਨ ਆਪਣੀ ਪਸ਼ਤੋ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰਨ, ਸਿੰਧੀ ਦੋਸਤ ਮੇਰੇ ਬਣੇ, ਉਹ ਆਪਸ 'ਚ ਸਿੰਧੀ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰਨ, ਜਿੰਨੇ ਮੇਰੇ ਬਲੋਚੀ ਫਰੈਂਡ ਸੀ ਉਹ ਆਪਸ 'ਚ ਬਲੋਚੀ 'ਚ ਚਤੋਰ ਹੈ ਵਸ਼ੇ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੱਲਣ, ਜਿੰਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਮੈਨੂੰ ਟੱਕਰੇ ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੁਲਾਬੀ ਉਰਦੂ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰਨ।
ਅੱਛਾ, ਬਿਲਕੁਲ।
ਇਹ ਕੀ ਮਸਲਾ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕੋਈ,
ਇਹ ਹੋਇਆ ਕੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ, ਇਹ ਕਿਉਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ?
ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆਈ। ਮੈਂ ਲਾਹੌਰ ਆਉਣਾ, ਮੈਨੂੰ ਫੀਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ feel like at home with 48 other, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਮੈਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੇ ਸ਼ਹਿਰ ਆ ਗਿਆ ਯਾਰ, ਇੱਧਰ ਤੇ ਉਰਦੂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਿੱਧੀ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਿੱਧੀ।
ਆ ਭਾਈ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮੁਲਤਾਨ ਹੈਗੇ ਹੋ, ਕਰਾਚੀ ਹੈਗੇ ਹੋ, ਲਾਹੌਰ ਹੈਗੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਕਰ ਦਿਓ ਫਿਰ।
ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਮੁਲਤਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। ਮੈਂ ਮੁਲਤਾਨ ਗਿਆ ਜੀ, ਮੁਲਤਾਨ ਗਿਆ ਮੈਂ, ਉਧਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ, ਮੈਂ ਸਲਾਮ ਦੁਆ ਕੀਤੀ, ਯਾਨੀ ਆਬਵੀਅਸਲੀ ਮੇਰੀ ਜਨਮ ਭੂਮੀ ਹੈ ਜੀ, ਔਲੀਆ ਔਲੀਆ ਇਕਰਾਮ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਜਿੰਨੇ ਫੋਰ ਫਾਦਰਸ ਨੇ ਉਧਰ ਹੀ ਦਫਨ ਨੇ ਤੇ ਇੱਕ ਖਾਸ ਅਕੀਦਤ ਹੈ।
ਆਫ ਕੋਰਸ।
ਮੈਂ ਉਧਰ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ, ਰਹਿਣ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਉਧਰ, ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਹੋਸ਼ ਸੰਭਾਲੀ ਤੇ ਯਾਨੀ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਮੇਰੇ ਵਾਲਿਦ ਸਾਹਿਬ ਮੁਲਕ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਓਮਾਨ 'ਚ, ਅਜੇ ਵੀ ਉਧਰ ਹੀ ਹੁੰਦੇ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਉਧਰ ਲੈ ਗਏ ਨਾ, ਯਾਨੀ ਫੈਮਿਲੀ ਨੂੰ ਜਿਹਦਾ ਰੀਸੈਟਲ ਕਰਦੇ, ਉਧਰ ਚਲੇ ਗਏ ਜੀ। ਉਧਰ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ ਸਿੱਖੀ ਅਰਬੀਆਂ ਕੋਲੋਂ ਅਰਬੀ।
ਹਾਂ ਸਰ, ਜੱਲੀ ਬੱਲੀ ਮੈਂ ਘਰ ਬੈਠੀ ਸੀ ਕੱਲੀ।
ਨਹੀਂ ਆ ਰੋਂਗ, ਅੱਛਾ ਵਾਹ ਵਾਹ ਹੈ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਕੇਫਾ ਹਾਲੁਕ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਆਲੂ ਪਾਲਕ है।
ਅੱਛਾ
नहीं, मगर कहने का मतलब ये कि अपनी जुबान, अपनी तहजीब, अपने जो रूट्स हैं उनको कभी भी नहीं भूलना चाहिए। और मैं अपने मुल्तान सिटी में चूंकि मैं कम रहा हूँ, मगर मुझे उस ज़मीन से इतना प्यार है, इतना प्यार है आ, कि मैं उसकी उसको मैं दुनिया भर में कहीं भी जाता हूँ मैं उसको रिप्रेजेंट करता हूँ।
ਗੱਲ ਕਰਾਂ, ਮਾਈਂਡ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਰੋਗੇ?
ਮੈਂ ਕਰ ਵੀ ਲੈਣਾ।
ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੱਫੀ ਪਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ
ਓਏ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰੀ ਪਾਏਗਾ? ਓਏ ਓਏ ਨਹੀਂ, ਓਏ ਮੈਨੂੰ ਡਰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ।
ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ।
ਜੋ ਚੱਲ ਪਾ ਲੈ।
Ladies and gentlemen, the one and only Ali Safina. मेरे हिसाब से ये one of the best start हो गया है टू हद कर दी विद Momin Saqib। इस तरह का स्टार्ट आपने नहीं देखा तो आप सोच लें, अगर स्टार्ट ऐसा हुआ है, वैसे तो मुझे लगता है आधा शो भी हो गया है, लेकिन स्टार्ट ऐसा हुआ है तो शो कैसा होगा।
<laughs>
आप लोगों की भरपूर तालियों में, आप लोगों की मोहब्बत के साथ अली भाई को कहूंगा आए तशरीफ रखें और शो को आगे लेकर चलते हैं।
बिल्कुल आई आई।
उन बच्चों को ये बताएं, ये पूछना चाहते हैं कि वो एक्चुअली फिर एंटरटेनमेंट शोबिज इंडस्ट्री में एंट्री कैसे हुई आपकी?
यार मोमिन, मैंने कभी ना टेंशन ली नहीं है किसी भी चीज़ की, मैंने अटेंशन दी है।
अच्छा,
आहा, क्या लाइन आई है, वाह वाह वाह।
कि टेंशन नहीं, अटेंशन दे। समझ आपको जो चीज़ टेंशन दे रही है उस चीज़ को जब तक आप एड्रेस नहीं करोगे वो प्रॉब्लम वहीं की वहीं रहेगी। तो मेरे लिए प्रॉब्लम उस टाइम पे क्या थी, जब मैं कराची आ गया, National Academy of Performing Arts में मैं पढ़ रहा था, मैं कराची आ गया ना,
अच्छा, आप यहाँ पे आपने पढ़ाई स्टार्ट कर दी। बाय द वे बहुत बड़े बड़े पाकिस्तान के स्टार्स और एक्टर्स वहाँ से निकले हैं,
National Academy of Performing Arts, Zia Mohiuddin साहब उस टाइम पे होते थे चेयरपर्सन, और उनको ही देख के हम हमने सोचा कि यार मौका मिल जाए, कहीं कोई ट्रेनिंग मिल जाए, क्योंकि मेरा बिल्कुल नॉन मीडिया बैकग्राउंड है, फैमिली के अंदर भी दूर दूर तक मेजॉरिटी हम सारे जो बहन भाई हैं हम सारे इंजीनियर्स हैं।
लेजेंड।
आहिस्ता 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 लोगों से सीखता गया और लोगों से बस मैंने अटेंशन दी है अपने सारे फियर्स को, अपने डीमंस को। अब ये कि सत्रह साल के बाद एक वो स्टेज है कि जिधर कोई आता है, कोई चीज़ समझ मिसाल के तौर पे नहीं भी आ रही, तो मुझे इसमें कोई हर्ज नहीं होता किसी से पूछने में कि भाईजान ज़रा मैंने समझाते दो, मुझे बता दें प्लीज़।
ये आप हर वक्त रेडी हैं टू लर्न, टू ग्रो।
हाँ एग्जैक्टली, मेरे पास वो शख्स नहीं था, वो एक शख्सियत नहीं थी मेरे पास जो मुझे इस तरह गाइड करती।
क्या बात
तो मुझे अली अजमत बड़े अच्छे लगते हैं।
नहीं नहीं, मुल्क में और भी बड़े लोगों को अच्छे लगते हैं।
अली अज... हाँ बिल्कुल, मुझे बड़े अच्छे लगते हैं, ख़ास वो इस वजह से कि पहली दफ़ा जब अली अजमत के कॉन्सर्ट में मैं गया, मॉशपिट के अंदर था, टिकट लेके, बिल्कुल ओमान में थे, ओमान में बड़ी हर चीज़ महंगी होती है, और उस ज़माने में मैं मेरे ख्याल हूँगा, मेरे ख्याल सेवन्थ या एट्थ क्लास में अली अजमत का कॉन्सर्ट हुआ, बड़ी मुश्किल से अम्मी अब्बू से पैसे मांगे, मैं कहा यार मैनू जान दो, उन्होंने मुझे दे दिए सबसे सस्ते स्टैंड के।
टिकट लेके गए थे आप? अच्छा,
मैं कहा ठीक है कोई मसला नहीं, चले जाते हैं,
आपने कहा मैं कर कर आगे आगे चला जाऊंगा,
कुछ ना कुछ टप टुप के हम आगे पहुंच जाएंगे, कुछ कर लेंगे। खैर वो हुआ ये कि दोस्तों यारों का हमारा ग्रुप था जिसके पैसे कम पड़ रहे थे, वो हमने पैसे पूसे डाल के हम लोग सारे पहुंच गए मॉश पिट में।
ठीक है।
ओमान एक इंतहाई गर्म मुल्क है, उधर तीन मौसम होते हैं, गर्मी, बहुत गर्मी और शदीद गर्मी। वो परफॉर्म कर रहे हैं और हम लंबे बाल थे वो टाइम, वो था, वही मैं कह रहा हूँ ना, वो इनकलाब एल्बम जब उनका आया था, आ, तलाश वगैरह हिट थे, जज्बा जुनून हिट हो चुका था ऑब्वियसली, पोस्ट 92 की बात कर रहा हूँ मैं।
सॉरी आपकी बात कर रहा हूँ, अली भाई के उस वक्त लंबे बाल थे, कि मतलब और ही ज़माना था। अच्छा, ऑफ कोर्स।
उस टाइम पे वो परफॉर्म कर रहे हैं और नाचते नाचते मुझे याद है कि मैं एक दिन उस परफॉर्मेंस में नाचते नाचते पता नहीं मैंने की होया, मैं बेहोश हो गया। <laughs> ठीक है, इतनी गर्मी थी, डिहाइड्रेशन हो गई। तो उधर से वो अब एक ऐसी ऐसा एक्सपीरियंस था कि घर में से पहली दफ़ा इस तरह किसी एनवायरनमेंट में गए और वो भी कॉन्सर्ट में इतना एंजॉय किए कि बेहोश हो गए। और फिर जब होश आया लोग छिट्टे मार रहे हैं और आप कह रहे हो हैं मैं तो इधर किस लिए आया था, ये किधर पहुंच गया हूँ। होते होते घर पहुंचा हूं तो मैं पूरे कोई एक महीने तक समझें मैं उसी शहर में रहा। मैंने कहा यार ये इन्होंने क्या किया है, हुआ क्या है, ये क्या एनर्जी अब भट्ट साहब ने दे दिया, अब तो मेरे लिए भट्ट साहब है।
नहीं, मैं सोच रहा हूँ बेहोश हुए, आपकी आंख खुली है तो अली भाई आपके सर पे ओ पप्पू यार
<laughs> नहीं वो वो वाला जमाना, वो पप्पू यार वाला जमाना भी नहीं था। पप्पू यार तो उसके बहुत बाहर आया है जब भट्ट साहब के बाल जा चुके थे, ही वाज फारुगुल बाल उस time.
This man is full of diversity. Mechanical engineering की, फिर आके वो म्यूजिकल डिपार्टमेंट में पढ़ा, एक्टिंग की, होस्टिंग की, आरजे, स्कॉटलैंड के कदीमी कदीमी नाइट क्लब में डीजे भी रहे हैं।
<laughs> यार ये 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 है रिवाइंड सेलेक्टर।
देखिए ये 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 ये
नहीं, ये वो टाइम था, अब सुन लो, ये वो टाइम था, किसी को याद है वो गाने, वो डॉक्टर जूस बड़े फेमस थे, तो उनका वो गाना था अड्डियां तू की पाइयां झांजरा लौंग मारे लिशकारे, अड्डियां तू की पाइयां झांजरा, तो वो वो गाना।
हाँ हाँ। हाय हाय
अच्छा, उधर हम गए तो यही जुबान वाली बात, जब मैं उधर गया ना, मैं कहा यार ओए इधर तो अंग्रेजी घट पंजाबी ज्यादा बोलते लोग, और बोलने वाले भी कौन है, जो नॉर्दर्न इंडियन पंजाब के लोग हैं, इंडियन पंजाब वो ओन करता है, पाकिस्तानी पंजाब क्यों नहीं ओन करता यार अपनी जुबान को?
ऑफ कोर्स बिल्कुल।
ठीक है, हम कोशिश करते हैं अपने बच्चों को, हमने बच्चों को कहते हैं बच्चों तुम पंजाबी च ना गल करना, उर्दू में बात करें आप, आपका तलफ़्फ़ुज़ सही हो ताकि लोग आपको वो करें।
ले
ये बहुत सारे स्कूल्स के अंदर मैंने सर्कुलर्स पढ़े हैं यार, आज तुसी की गल कर रहे हो, स्कूल मना कर देते हैं कि तुसी अपनी रीजनल लैंग्वेज च गल नहीं करनी है, की गल हुई?
अली भाई, आपने मेरे दिल की एक बात, आपने मेरे आपने मेरे दिल की एक बात कर दी। हमारी इंडस्ट्री में भी ये एक्सेंट एक्सेंट का बड़ा होता है। हॉलीवुड में तो जेरार्ड बटलर है, स्कॉटिश एक्सेंट, इतने अफ्रीकन एक्सेंट्स के साथ वो इतने सक्सेसफुल एक्टर्स हैं।
यस यस एब्सोल्युटली।
हमारी इंडस्ट्री में ये क्या हो जाता है, ओ ये ओ पंजाबी एक्सेंट चल रहा है, ये पश्तो एक्सेंट आ रहा है, ये ये क्या है, what is this?
नहीं नहीं, देखिए वो जब तक मैं आपको बताता हूँ उसका भी हल है।
ये है ना यहाँ पे,
देखिए आप जब actor हैं तो पहले आप क्लीन कैनवस होके जाएं।
बिल्कुल
अगर कोई आपका डायरेक्टर कह रहा है ना कि आपके लहजे में मसला है तो आप उसमें काम करें, सिंपल।
अगर कैरेक्टर से फिट नहीं हो रहा तो।
actor
अली भाई जस्ट गोइंग बैक, कोई वाकया बीइंग अ डीजे क्लब में तो बड़े बड़े वाकयात हो जाते हैं, कोई ऐसा जो एक याद हो?
यार वो ऐसे डीजेइंग ऐसे स्टार्ट हुई थी, डीजेइंग मैं आपको बताता हूँ ऐसे स्टार्ट हुई थी।
क्योंकि तो रोज ही
मेरा बड़ा अच्छा दोस्त है संदीप कैम्बो, और मिस्टर कैम्बो जो है वो आज भी स्कॉटलैंड में आवाज़ एफएम उधर का एक the only Asian radio station है उधर के, वो आज तक चल रहा है उनका show. He is an RJ and he is a DJ and a promoter as well, he puts together these events. तो एक वो मेरा दोस्त होता था, एक होता था मेरा दोस्त रॉकी। uh, तो ये दो दोस्त थे जो कि रेडियो पे काम करते थे और डीजेस भी थे। तो आ, हुआ क्या कि एक दिन शैंडी साहब, जिनका नाम शैंडीप है, उसे सब शैंडी कहते थे, तो शैंडी साहब जो अपना कोई एक इवेंट इसी तरह पुट टुगेदर कर रहे थे, यही जूस जो है डॉक्टर जूस का इवेंट था। तो उससे कहा चल यार safina मैं इस तरह ये कर रहा हूँ तो तू चलेगा? मैंने कहा हाँ जी क्यों नहीं चलेंगे। जब मैं देखा पूरा प्रोसेस वगैरह ये वो, तो सेंटर ऑफ अटेंशन कौन है, मैं कहा ओहो ये तो डीजे पाइन है जो जूस है। तो देखते देखते पहले मैं एज अ बाउंसर गया था जो लोगों को रोकता था, ठीक है,
है, और बाउंसरों की तो लड़ाइयां भी बड़ी हो जाती हैं।
वो मैं मगर I was a lover never a hater. मैंने लोगों को प्यार से ही मना लेना कि यार जान दे यार, यार यार की यार की यार, तो, तो वो मेरा people used to come to that place because I was friendly to them.
फाइन, ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ।
वहां से करते करते मैंने कहा यार मैं तो इंजीनियर बन रहा हूँ, ये तो पार्ट टाइम के लिए बस ठीक है, दो चार घंटे जो भी हमने कर लिया। उसके बाद मैं रेडियो पे आया, रेडियो से फिर मैं गया डीजेइंग की तरफ, और जब मैं डीजेइंग की तरफ गया तो फिर मैंने क्विकली रियलाइज कि यार अच्छा अगर मुझे ये सारी चीज़ें करनी है, I don't I have to do this properly, जिसे कहते हैं ना करियर ओरिएंटेड माइंडसेट के साथ।
ऑफ कोर्स
I can't do this part time all the time because obviously a lot of money was being put into professional education. तो करते करते फिर बस कराची आए और कराची से रेडियो और फिर एमटीवी पाकिस्तान एंड ऑल।
आप सिर्फ देखिए कितने कितने मल्टी टैलेंटेड हैं। और मैं अगेन आप कहेंगे रिपीट कर रहे हैं डाइवर्सिटी का वर्ड, डीजे किया, मैकेनिकल इंजीनियरिंग, एक्टिंग, एवरीथिंग। जब इनकी शादी हुई, शादी पे वाइपर भी लगाया।
हाँ,
ये, ये एक बहुत अच्छी चीज़ है। मैं चाहता हूँ इसके बारे में बताएं कि वो तो फिर वो तो लगना ही थी, लेकिन इसके बारे में बात करेंगे।
शादी पे क्या, शादी के बाद से रोज लगा रहे, <laughs> वो तो रोज लगाते हैं। हाँ
आपने और क्या काम अपनी शादी भी किए जो आजकल दूल्हे भागते हैं कामों से,
यार, दूल्हे क्या सभी यार, यानी मैं हैरान हूं, मैं तो हर काम अपने हाथ से किया है, ठीक है।
वही वाइपर बाद में कभी
हाँ, यानी सोचे ना कि शादी वाला वाकया तो ये है, मेरी मेहंदी थी और मेरी पंजाब से सारे घर वाले, हाँ जी बिल्कुल, आ, तो आ, <laughs> सारी फैमिली आई।
लव मैरिज अली भाई, अली भाई भी बड़े तेज ने,
नहीं वो ये था, देखो वो ये था मोमिन, मुझे अपना ये पता था, मैं बड़ी एक लंबी जर्नी पे था कि यार सेल्फ डिस्कवरी के ना, तो मुझे ये पता था समवन
आप लोगों ने भी करनी है तो ये सुन लें, अब अपनी शादी के बारे में बता रहे हैं।
जो जान चुक, जो मुझे जानता है, जो मेरे साथ इस, अगर उसको पता है कि यार मैंने ये सब कुछ करना है और मैंने ज़िंदगी को किस तरह लेके चलना है, तो उसका माइंडसेट मेरे माइंडसेट से मिलता जुलता होना चाहिए। तो जिधर मुझे अपनी ज़िंदगी की एक बेहतरीन दोस्त मिली, मैंने उसे कह दिया कि यार सुनो, तुम मेरी बहुत अच्छी दोस्त हो, हम शादी कर लें।
इसी तरह आपने बोला वो है ये क्या,
सीधी सी नहीं नहीं, फिल्मी नहीं होते, फिल्मी फिल्मी जो हो जाता है वो फिर वो समझो दो नंबर है।
कैसे पता चलता है कि ये लाइफ पार्टनर है? How do you come to the point जहां पे आप कह देते हो कि यार मैं अपनी पूरी जिंदगी इस बंदे के साथ गुजार सकता हूँ?
यार आप रिस्पेक्ट दो, रिस्पेक्ट दो, नहीं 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 नहीं, आप रिस्पेक्ट दो ना।
रिस्पेक्ट तो बहुत लोगों को देते हैं, अब बहुत से तो नहीं कर सकते।
आप आप किसी को, आप अपने दोस्ती यारी में आप देखो ना कितनी रिस्पेक्ट देते हो, लाइफ पार्टनर को तो और ज्यादा आपको रिस्पेक्ट देनी चाहिए, ठीक है। तो आप जब उसको रिस्पेक्ट दोगे, उससे प्यार अल्फाज में नहीं होता, प्यार होता है आपकी एक्शंस के थ्रू।
क्या बात,
लव लैंग्वेज आपने सुना होगा, ठीक है।
ऑफ कोर्स वही तो सुना इन्होंने, और क्या इन्होंने सुना है।
मेरे अब्बा की मेरे <coughs> मेरे अब्बा की मैं मिसाल देता हूँ, मेरे अब्बा की लव लैंग्वेज ये है कि वो होठों से कुछ नहीं कहेंगे, अल्फाज में कुछ नहीं कहेंगे, लेकिन वो उस इंसान के लिए ऐसा कुछ कर जाएंगे कि वो उनका मोहब्बत का तरीका है।
मेरे अब्बा की लव लैंग्वेज मेरे लिए छित्तर।
वो आई थिंक वो हम सब ने खाए, वो हम सब ने खाए। एक बार तो मेरे साथ भी यही हुआ कि ठीक ठाक मेरे साथ हुई है, यानी हाँ ठीक ठाक हुई है।
अच्छा वो मेहंदी वाला बताएं, आप क्या कह रहे थे मेहंदी वाला?
मेहंदी कुछ नहीं, शादी के लिए पूरी सारी फैमिली आई और सब तैयार हो रहे हैं, मेहंदी के लिए जा रहे हैं, और नहाते नहाते सब माशाल्लाह, पंजाब में पानी ज़्यादा है तो उन्होंने लगा कि सिंध में भी उतना ही पानी होगा, तो वो कोई हम सत्तर बंदे थे, सत्तर बंदों ने सबने नहाए और पानी ख़त्म हो गया दूल्हे के लिए।
सुन ले,
तो मैंने कहा ओहो अब क्या करें, <laughs> ऐसा ही कह रहे हैं।
आप सत्तर लोगों को समंदर में ले जाते हैं।
तो जो कि वो मेहंदी के बाद फिर यही किया हमने, बट उस टाइम पे क्या हुआ, वो पानी शानी ख़त्म हो गया। तो मैंने किसी को कहकर, डीएचए में हम थे तो डीएचए वालों को फ़ोन किया, वो कहते सर वो बस पीछे से सप्लाई आ रही है। मैं कहा यार इनका कोई भरोसा नहीं, किसी टैंकर वाले को बुलाओ। इधर वो टैंकर वाला आया, उसने पानी डाला है, वो पूरा अंडरग्राउंड वो टैंक था, उसमें पानी भर गया। और अभी मैं नहाने ही जा रहा हूँ तो एकदम मैंने देखा जिधर सारा सेटअप है ना वो गीला गीला लग रहा है मुझे पीछे।
वो पीछे से लाइन का पानी भी आ गया, तो जितने भी वो उनके टैंक्स थे वो सारे ओवरफ्लो होने लग गए।
ओ
उधर ही मैंने कहा दफा करो, सारे कजन्स को बुलाया, मैंने कहा दस वाइपर लेके आओ, पानी निकालो कि मेहमान की हालत में
आधे कजन्स वाइपर लगा रहे हैं, आधे पी रहे हैं कि वो कुछ समझ ही नहीं आ रही क्या कर।
तो, तो बेचारे मैंने अपने कजन्स को बड़ा, बड़ा उस दिन अल्हम्दुलिल्लाह।
खैरियत से हो गई थी शादी, बड़ी बड़ी मुबारक हो आपको शादी की अली भाई।
आप मैंने आया तो कहता, यानी ये ऐसे वाकयात हैं, ऐसे वाकयात हैं कि अक्सर लोग जो है ना वो कहते हैं ना ब्राइड जिलाज बन जाती हैं, ब्राइड्स गॉड जिला बॉयज बन जाते हैं, ब्राइड ब्राइड जिलाज बन जाती हैं।
आ
आ, हम लोग, मेरा ख्याल है ऐसा नहीं हुआ था, you know, क्योंकि हम लोग हम लोग जेन्युइनली लोगों को इनवाइट करके वी वर जेन्युइनली हैप्पी।
क्या बात।
तो कोई भी ऐसी खिदमत तो आज तक मुझे कोई कहता है मैं तो फ़ौरन करने के लिए तैयार हो जाऊँ।
अली भाई, ये लोग जो लाइफ पार्टनर्स ढूंढ रहे हैं इनके लिए कोई एक शॉर्ट क्रिस्प मैसेज
यार अभी लाइफ पार्टनर बनाए आप इकोनॉमिक्स को, फाइनेंशियल मैनेजमेंट को, क्योंकि हर पंद्रह दिन के बाद जब घर में बहस छिड़ती है ना हर किसी की कि ओ फलानी चीज़ इतनी महंगी हो गई, ये ऐसे हो गया वैसे हो गया, तो आपको उस टाइम पे पता होना चाहिए कि वर्ल्ड ओवर मसला क्या चल रहा है, आप उनको समझाएं।
पढ़ाई को, कि आप समझा सकें। ਐਡੀ ਪਿਆਰੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ है। इसी बात में मैं चाहूंगा हम अपने अगले सेगमेंट पे चलें जो कि एक बड़ा प्यारा सेगमेंट है अली भाई और लोग बड़ा अप्रिशिएट करते हैं। उस सेगमेंट का नाम है लिप सिंक बैटल।
ओके
यहाँ पे we don't want you to sing, हम सिर्फ चाहते हैं कि आपका जब फेवरेट गाना लगता है तो आप उसको किस तरह एंजॉय करते हैं, आपके एक्सप्रेशंस क्या होते हैं, आप लिप सिंक कैसे करते हैं।
okay लगाएं,
हमारी अमेरिकन टेक्नोलॉजी है जिसकी बेस पे तकरीबन पंद्रह से बीस सेकंड में हमारा पूरा सेट तब्दील हो जाता है और लिप सिंक बैटल के लिए हमारा सेट तैयार हो जाता है।
ठीक है,
तो please lip sync battle की तरफ चलते हैं, ब्रिंग इट ऑन।
एक्सीलेंट, चलें भाई, bring it on.
Just getting into the moment right there and then, ये एनर्जी और इतना ज़्यादा इसको खुल के एंजॉय करना, where does this come from?
भाई never take yourself seriously, do not take yourself seriously. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है अपने आप को इतना सीरियस क्यों लेना है भाई? मिट्टी के बने हैं, मिट्टी में ही जाना है, इजी हो जाए।
उफ, एंटरटेनमेंट के साथ साथ कदीमी लेजेंडरी लेसन्स भी दे देते हैं।
<laughs>
दूसरा गाना लगाएं, आ जाएं जी,
चल ये भी करना है, मुझे करना है।
ये हम साथ में करेंगे।
अच्छा चले साथ।
चलें। You are indeed a rock star.
Thank you bro, thank you, so are you, thank you.
क्या बात है, love you, love you. बहुत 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 मजा आया इस सेगमेंट का।
हाय, ये तो मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि ऐ भी करना पड़ जाना है।
ए, बड़ा कुछ करना पाया जाता है और I hope, I know for fact कि आप लोगों ने अली भाई की ये एनर्जी कितनी इंजॉय की होगी।
<laughs>
चलते हैं एक छोटे से ब्रेक की तरफ, आपने कहीं नहीं जाना, हम इस तरह जाकर इस तरह के कीप वाचिंग Had Kar Di with Momin Saqib. बहुत मजे मजे की बातें हो रही हैं अली भाई के साथ और मेरा दिल कर रहा है ये बातें मत रुके, लेकिन ये बातें हमारे बीच में नहीं, इनकी तरफ जानी चाहिए। तो चलते हैं अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है ऑडियंस क्वेश्चंस, जहाँ पे ये पूछेंगे अली भाई से मज़े मज़े के सवाल और ये देंगे मज़े मज़े के जवाब। पहला सवाल, अस्सलाम वालेकुम,
वालेकुम अस्सलाम।
कैसी हैं आप?
अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा नाम दीन ज़ारा है और मेरा सवाल अली भाई आपसे है, आपके मुताबिक इंडस्ट्री में हमें नेपोटिज़्म को सपोर्ट करना चाहिए या टैलेंट को?
Very good question. I think दोनों चीज़ें हैंड इन हैंड चलती हैं। अब जैसे मिसाल के तौर पे एक uh, वालिद साहब हैं जो कि डॉक्टर हैं, वो अपने बच्चे पे इन्वेस्ट करते हैं और वो कहते हैं तू भी डॉक्टर बन, तो क्या वो नेपोटिज्म हुआ? बताएं, बताएं।
And this is very common.
वो तो अपनी पढ़ाई के मुताबिक बनेगा ना।
नहीं नहीं तो सही, मगर क्या वो नेपोटिज्म हुआ? नहीं, जिसको कहते हैं
तकरीबन।
या किसी का हक मार के अगर आप उसको आगे कर रहे हो देन हाँ।
वो तो फिर किसी भी जगह गलत है, ठीक है। और टैलेंट तो प्री रिक्विजिट है, टैलेंट तो पढ़ाई में भी ज़रूरी है।
और मैं बता दूं, सिफारशी चीज सस्टेनेबल कभी भी नहीं होती, वो लॉन्ग टर्म चल ही नहीं पाती।
नहीं। और आप मुझे एक और चीज़ मोमिन बताएं, हमारा जितना हिंदुस्तानी क्लासिकल है, जितने ठाट ठुमरियाँ राग और ये सारी चीज़ें हैं, ये कहाँ से ख़ानदानी आया है?
ये तो खानदानी चलते आ रहे हैं।
ये मीरास में कैसे मिला है?
हाँ
उसको आप नेपोटिज्म कहेंगे कि इन्होंने तो सिर्फ अपने को सिखाया?
हाँ।
नहीं, नेपोटिज्म नहीं है, ये नॉलेज का पास ऑन करना है,
अब अल्लाह माफ करे, इतने बड़े लेजेंड है राहत फतेह अली खान साहब, अब वो नुसरत फतेह अली खान साहब के नहीं है फैमिली से, तो आप तो नहीं कहेंगे ना।
तो नेपोटिज्म तो नहीं कहेंगे ना उसे तो। मगर हाँ, शफकत साहब होगा, बेतहाशा बेतहाशा हमारे बहुत सारे एक्टर्स हैं, ब्रदर्स हमारे साथ काम करते हैं, गर्ल्स हैं, वॉइसेस हैं, तो you know we can't we can't say them.
शफकत अमानत अली साहब देख लें आप, ये लेजेंड्स हैं। हाँ,
I think it's very mean to call them out like that.
अगर मेरा बेटा बीस साल बाद ये शो होस्ट कर रहा होगा हद कर दी विद जूनियर मोमिन, तो क्या वो नेपोटिज्म?
वाह वाह,
क्यों? नेक्स्ट क्वेश्चन।
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम,
अली भाई कैसे हैं आप?
बिल्कुल ठीक, थैंक यू.
पहले से बेहतर है।
माय नेम इज़ तालिया और मेरा सवाल आपसे ये है कि आपकी लाइफ में सबसे बड़ी विश क्या है?
सबसे बड़ी विश तो ये है कि यार जब रुखसत हुए यहाँ इस दुनिया से तो फिर इसी तरह लोग जानते रहे।
अच्छा, मैंने कहा शादी तो हो गई, अब रुखसती की क्या बातें कर रहे हैं।
नहीं नहीं, जब इस दुनिया से जाएं तो फिर भी अच्छा नाम रह जाए। अल्लाह ताला ने आज तक इतनी इज्जत दी है, आप लोग इतना प्यार देते हो, तो वो चीज़ बरकरार रहे।
अरे
और कोई ऐसा मैं काम कर जाऊं जो यानी पीछे से मामला चलता रहे, वो मेरी ख्वाहिश है। तो देखें अल्लाह मियाँ कामयाब करता है नहीं करता, देखें।
क्या प्यारी बात की है।
My name is Sumaiya.
हाँ जी,
मेरा आपसे क्वेश्चन है कि आपकी पूरी लाइफ में एम्बैरेसिंग मोमेंट कौन सा है?
भरे पड़े हैं हर रिजेक्शन एम्बैरेसमेंट थी।
सबसे एम्बैरेसिंग, एक ऐसा एम्बैरेसिंग मोमेंट बता दे कि हम भी एम्बैरेस हो जाए।
यार एक दिन ना मैं बड़ी शोखी मार रहा था, यूनिवर्सिटी की बात है, ठीक है, तो वो एक थी कोई जो मुझे बड़ी पसंद थी, तो उसने मुझे घास बिल्कुल ही नहीं डालनी थी, मुझे पता था इस बात का भी, लेकिन मैं खेलता था टाइक्वांडो, ठीक है, तो वो हमारा ना टाइक्वांडो का सेशन होने वाला था, तो मैंने कहा चलो वार्म अप करते हैं।
अरे
आमतौर पे वार्म अप आपको प्रॉपर अपने सूट के अंदर करना होता है।
आपने उनसे कहा कि हम दोनों वार्म अप करते। अच्छा अच्छा,
दोस्त दोस्त जो खड़े हुए थे ना, जिन्होंने इकट्ठे जाके करनी थी, तो मुझे बड़ा हुआ, मैंने कहा यार वो करते हैं वार्म अप, कहता चेंज नहीं करेगा, मगर नहीं नहीं। उस दिन क्या हुआ, वो जीन्स वीन्स मैंने बड़ी टाइट सी पहनी होगी, तो वो कहीं दूर से चलती आ रही है, तो मैंने कहा मेरी किक्स तो वैसे ही मशहूर है, मैंने जी राउंड हाउस किक दी है एक, मगर वो आवाज़ ही गूंजी है उसमें <laughs> और सब हंस पड़े, और मैं यूं हवा में मिड एयर से जो है ना मैं यूं बैठ गया, तो वो पहली मेरी वो थी एम्बैरेसिंग एक सिचुएशन के अब मुझे ये नहीं समझ आई कि मैं आगे फ़ौरन ब्रेक के बाद क्लास में भी जाना है और क्लास में अगर मैं जाऊंगा तो इसी हालत में जाऊंगा, कैसे भाई, वैनिटी किस तरह बचेगी। तो ज़िंदगी भरी पड़ी है इस तरह की एम्बैरेसिंग हरकतों से।
ये मुझे लगता है उनके लिए ज़्यादा एम्बैरेसिंग हो गया होगा।
हाँ, मगर मेरे लिए फिर वो वापस यार जिसके सामने आपने एक इम्प्रेशन रखा होता है और वो कहे यार इसमें क्या हो जाता है जब मैं सामने आती हूँ। <laughs> तो हाँ,
ये फिल्मी सीन, ठीक है, ऐसे सवाल ना ही पूछा करे तो बेहतर है।
हाँ।
उनको पुरानी यादें ताज़ा करवा दी।
नहीं, मैं अक्सर आए दिन हो जाता है यार, जैसे आ, ये बड़ा एम्बैरेसिंग सीन अक्सर फील होता है कि अरे आप, आप इतना यार आपका मैं इतना बड़ा फैन, ये एक तस्वीर तो खिंचा, thank you, आपका नाम क्या था? ये तो, तो ये होता है, ये आज कल भी हुआ है। आ, कभी फ्लाइट पे हो, आंटी बैठी हुई बात कर रही होती है, बेटा तुम्हारा ड्रामा मैंने देखा बहुत अच्छा था, thank you aunty. मेरे ना असल में घुटनों में दर्द रहता है तो मैं ज़्यादा चलती फिरती नहीं हूँ, तो जितने ड्रामे हैं वो सारे देखती हूँ। मैं बैठा सोच रहा हूँ, मैंने कहा मेरे सारे ड्रामे देखे, वेरी गुड। एंड पे कहती बेटा वो आ, भोला वाला जो तुम्हारा रोल था ना वो उसका डायलॉग तो सुना दो। फिर मैं ज़बरदस्ती इमरान अशरफ बनता हूँ, मैं कहता दो मिनट दो मिनट दो मिनट मैं अभी आपको तो,
वेरी नाइस, आए जी, हो जाती है।
तो होते हैं ऐसे।
Very good, next question.
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
वालेकुम सलाम।
मेरा तो वैसे सवाल है, अगर आप एक्टर ना होते तो क्या होते और कौन से कंट्री में होते?
मैं ऑब्वियसली अपनी प्रोफेशनल एजुकेशन को परसू कर रहा होता और कहीं ना कहीं मैं इंजीनियरिंग का कोई फील्ड जॉब कर रहा होता या ऑफिस डिज़ाइन ऑफिस में होता, प्रीटी मच यही कर रहा होता।
नासा के रॉकेट बना रहे होते हैं आप।
नासा दे नासा दे नौकरी। अच्छा,
वेरी गुड, थैंक यू। आए जी, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम। अली सर, मेरा क्वेश्चन आपसे है कि अगर आप आपको इंडस्ट्री में कुछ चीज़ें ठीक करने का मौका मिले तो ऐसी कौन सी तीन चीज़ें होंगी जो आप सबसे पहले ठीक करेंगे?
मैं सबसे पहले करूँगा रॉयल्टीज़ स्ट्रक्चर के ऊपर काम करूँगा और जो हमारी रॉयल्टीज़ का एक बहुत बड़ा मसला है तो सबसे पहले मैं उसे एड्रेस करूँगा। दूसरा मैं वर्क एथिक को बड़ा देखूंगा, जो हमारे टेक्नीशियंस हैं, जो हमारे अननोन सोल्जर्स हैं, उसके अंदर हमारे पास ई एन जी स्टाफ है, मेकअप आर्टिस्ट हैं, उनकी तनख्वाहें, उनकी जो इंश्योरेंसेज हैं, उनके ऊपर मैं काम करना चाहूँगा। और तीसरा मैं ऑल टुगेदर इसकी एक अकेडमीज़ बहुत सारी हमारी होनी चाहिए, because ये एक ऐसा काम है जिसके थ्रू ला तादाद आप एजुकेट कर सकते हो लोगों को। तो वो किस तरीके से लोगों को एजुकेट करना है और किस तरीके से इस चीज़ को आगे लेके जाना है, पाकिस्तान के बारे में बताना है यार। अनफॉर्चुनेटली हमारी अब मीडिया के ऊपर जितनी खबरें आती हैं वो सारी नेगेटिव आती हैं, तो अच्छी खबर बताने का भी हमें ढंग नहीं पता कि हमने अपने बारे में अच्छी खबर क्यों बत, कैसे बतानी है।
अक्सर हम अपने ही मजाक उड़ा देते हैं, जो कि अच्छी बात नहीं होती। आपको रिप्रेजेंट करना है एक खुददार कौम की तरह।
एब्सोल्युटली। अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम सर।
बस हम
सर मेरा आपसे क्वेश्चन है कि आप फेरी टेल सीज़न वन में आए थे और आपका बड़ा मेन रोल था उसमें, तो लेकिन अब आप सीज़न टू में आएंगे कि नहीं?
हाँ हम्म हाँ, वो सीज़न टू का चले मैं अभी तक तो मैंने किसी को भी नहीं बताया था, मैं आज बता देता हूँ मौका लेके कि सीज़न टू का बेसिकली ये हुआ कि सीज़न टू मुझे ऑफ़र किया गया और मैंने उसको पढ़ा और मुझे ऐसे लगा कि यार जितनी जगह वो एक ही खान सबके दिल में बना बना गया है, कहीं वो ख़राब ना हो जाए सीज़न टू में। फिर बस मैं उससे उनसे मैंने रुखसत सॉर्ट ऑफ हो गया। तो आ, मगर ये कि मीन वाइल मैंने दूसरे प्रोजेक्ट्स पे काम किया है, तो अब मेरे आप आ, दो और ड्रामास देखेंगे आजकल।
बताएं कौन से, बताएं ताकि ये देखें।
अभी एक आ रहा है जैसे आपकी मर्जी ऑन अनदर चैनल, और एक है मन्नत मुराद, आ, वो भी एक बड़ा ज़बरदस्त प्ले है, वो है।
जैसे आपकी मर्जी।
फिर एक ब्रेकिंग न्यूज़ आएगा। तो ये तीन ड्रामाज हैं जो कि आ रहे हैं, तो होपफुली जितने मेरे फैंस हैं वो सारे उनको अलग अलग चीज़ें मिलेंगी।
इंशाल्लाह अल्लाह ताला इन तीनों ड्रामों को सुपर डुपर डुपर हिट करे, क्योंकि आप खुद भी एक बड़े अच्छे इंसान हैं, तो अच्छे इंसानों का काम भी लोगों को अच्छा ही लगता है।
Thank you.
हद कर दी में ये मज़े मज़े की बातें चलती रहेंगी, लेकिन क्या करें, एक छोटी सी ब्रेक तो हमें लेनी होगी, तो इस तरह जाकर इस तरह आएंगे, आपने कहीं नहीं जाना। Keep watching Had Kar Di with Momin Saqib. Welcome back ladies and gentleman. मज़े मज़े की बातें अली भाई के साथ हो रही हैं। अली भाई मुझे ये बताएं, मैंने कहा एक संजीदा सवाल भी होना चाहिए, बॉलीवुड या हॉलीवुड में ऐसी कौन सी एक्ट्रेस है जिसको देख के दिल ने कहा हो कि यार इसको मेरे साथ काम करना चाहिए था?
मेरे साथ काम करना चाहिए?
हाँ भाभी देख रही, मैंने घुमा के पूछ लिया।
मैं तो इस खत मैं अपने आप को नहीं गिनता, मगर हाँ मेरा दिल करता है वायोला डेविस की किसी फिल्म में मैं काम कर लूँ, मैथ्यू मैकॉनहे के सामने कहीं आ जाऊँ, मेरिल स्ट्रीप के सामने कहीं आ जाऊँ।
नहीं मैथ्यू एक्ट्रेस थोड़ी है।
एक्टर तो है ना, अब तो एक्ट्रेस भी नहीं कहते, एक्टर ही कहते हैं, जैसे बैट्समैन बैटर हो गया।
हाँ हाँ actor ही कहते हैं। हाँ
तो जेनिफर लॉरेंस बड़ी पसंद है मुझे।
अच्छा,
हाँ, आई मीन बे बेतहाशा इस तरह के लोग हैं यार।
मेगन फॉक्स
मेगन फॉक्स नहीं इतनी पसंद जितनी मुझे एवरग्रीन पसंद है, आ, लेकिन दैट बॉलीवुड में आई थिंक के सो मेनी यार, कमाल, उनके पास टैलेंट बेहतरीन है, लेकिन आ, जैसी परफॉर्मेंस आलिया भट्ट आजकल दे रही है रॉकी और रानी की प्रेम कहानी में, या Deepika Padukone दे रही है, तो आई मीन आई थिंक बड़ी बेहतरीन किस्म की ये परफॉर्मर्स हैं, इनके साथ कभी काम करने का मौका मिला तो why not, why not.
बॉलीवुड में? हाँ मैंने नहीं देखी, but I have heard it's a very good movie. Why not, why not. इसी से हम आगे लेकर चलते हैं बात को कि आपने अपने करियर के स्टार्ट में एक प्रोग्राम किया मिल्क शेक के नाम से, जहां आप शेख बन के लोगों से टेढ़े मेरे सवाल पूछते थे।
Milk shake, हाँ यार, वो बेसिकली येलो जर्नलिज्म का मुझे नया नया उस टाइम पे पता चला था।
कोई कोई, कोई गेस्ट कभी नाराज नहीं हुआ आपसे?
मदीहा शाह साहब थी, मदीहा शाह इधर बहुत बड़ा नाम है, बड़ी अच्छी वो एक्ट्रेस भी रही हैं, और वो, वो जब पहले आई तो उन्होंने कहा शेख साहब बैठे ने, अच्छा मैं तो बजट बजट मेरा ज़्यादा होएगा। तो वो टीम हमारी जो थी उन्होंने कहा नहीं जी देखिए हम शेख साहब के सामने बदतमीजी लगेगी, ऐसे ना करें। तो वो एपिसोड हमारा ज़ाया होने लगा था, तो उस टाइम पे उन्हें बता दिया कि शेख जड़ा है ना दो नंबर शेख <laughs> शेख जेन्युइन नहीं है, तो जिसपे वो नाराज़ भी हुई थी और हमने फिर उसको ही अलग तरीके से पैकेज करके वो एपिसोड हमने किया था।
अच्छा, लोगों को जेन्युइन लगता था कि कोई हैवी हैवी शेख आ गया, हैवी वेट।
तो बट जेन वो जितने एपिसोड्स हैं उनके अंदर अगर आप देखें मेजॉरिटी लोगों को यही है कि ये शेख आया हुआ है।
तो अरबी का कोई करके दिखा दे, किस तरह बोलते थे आप?
यार उसका मेरा इंट्रो था, वो मैं बनाता था, मुशाहिदीन الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أنا ملك لاعب الخطير شيخ وهذا ملك شيخ شو آه تو آه ولهذا البرنامج آه we are going to uh, do interview procedure and today I have Mr. Momin Saqib. يلا هلا والله. तो
इसी के साथ हम चलते हैं हमारे अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है तोले बगैर बोलो। हम आपसे कुछ सवाल पूछेंगे और अली भाई आपने जल्दी जल्दी उनके देने हमें जवाब। खाने के टाइम कौन सा ऐसा actor है जो अपना बटवा घर भूला था?
आ, मेरा दोस्त डीनो।
डीनो। अच्छा डीनो भाई, वेरी नॉटी।
<laughs>
बॉलीवुड में अगर किसी actor के छोटे भाई का रोल करने को मिले तो किसके साथ करेंगे? अनिल कपूर, गोविंदा, अभिषेक बच्चन, सनी देओल।
मैं विलन का कर लूंगा,
डन। किसके खिलाफ?
मैं करूंगा फिर अनिल कपूर के साथ।
डन। कौन सा ऐसा किरदार है जो मेरी ख्वाहिश है मैं एक दिन करूं?
आई फील यार बायोपिक्स हमारे नहीं बनते हैं,
हाँ, तो किसका करना चाहेंगे?
मैं चाहता हूं ए क्यू खान का करूंगा,
ए क्यू खान का।
अब्दुल कदीर खान।
खान। अगर एक सडन फॉरेन वेकेशन पे जाने का प्लान बन जाए तो कौन ऐसे पांच सेलिब्रिटीज हैं जिनको साथ लेकर जाना चाहूंगा? फहद मुस्तफ़ा, फवाद खान, हमजा अली अब्बासी, वहाज अली, माहिरा खान, हानिया आमिर, सबा कमर, आसिम अजहर।
ओहो यार ये सारे तो जाते ही रहते हैं ना। मैं जिनके साथ मैंने ट्रैवल किया मैं उनका बता देता हूँ।
हाँ,
उसमें मैं Momin Saqib तुम्हें लेके जाऊंगा, मिकाल जुल्फ़िकार को लेके जाऊंगा, उसके अंदर इमरान अशरफ भी आ सकता है, फिर आ, मेरा ख्याल है कि दो और लोग हैं ना, तो दो और में हम अदनान सिद्दीकी भाई का होना बहुत ज़रूरी है।
डन।
<laughs> ठीक है, हाँ क्या ज़बरदस्त कंपनी है, ठीक है।
ओ अदनान भाई तो क्या कंपनी है, ओफ नॉन स्टॉप।
और और फिर हमारे साथ फरहान सईद,
फरहान सईद, उनकी भी कॉमिक टाइमिंग किलर है
कमाल, यानी इमरान अशरफ फरहान सईद जब एक साथ हो एक ही रूम में, ये एक ट्रिप पे ऐसा हुआ है कि हम हंस हंस के बुरा हाल हो गया, इतनी जुगतें मार मार के लहू लहान कर दिया हम लोगों ने।
वाकई। फरहान सईद और इमरान अशरफ मिल जाए ना तो वो डेडली कॉम्बो है वो।
कमाल यार, बहुत मजा आता है, बहुत मजा आता है।
भाई फरहान भाई को भी बुलाओ शो पे यार, करें जरा।
<laughs>
वेरी नाइस, ये बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने सेगमेंट किया, भरपूर तालियां इनके लिए। और इसी के साथ मैं चलना चाहूँगा एक और बड़े मज़े के सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है मूड स्विंग्स, जहां मैं एक डायलॉग आपको पढ़ के सुनाऊंगा और आपको एक सर्टन इमोशन में वो डायलॉग वापस पढ़ना होगा।
हम्म हम्म ठीक है ठीक है।
सारे ज़मीन पे चुपचाप सब अपने पैसे मेरे हवाले कर दो, खबरदार कोई चीखा या चालाकी की मैं रो पड़ूंगा। मेरा मतलब मैं फैर मार दांगा, डरता किसी से नहीं हूँ, एक डरपोक डाकू है।
एक डरपोक डाकू किस तरह करेगा?
ओए सारी जमीन पे और चुपचाप चुपचाप सब अपने पैसे मेरे हवाले कर दो, कोई याद नहीं रहा। खबरदार कोई चीकिया तो मैं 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 या किसी ने कोई चलाकी की ना, मैं मैं रो पैना यार, खुदा दा वास्ता यार, मैनू मेरे मेरे हवाले कर दियो। मेरा मतलब मैं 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 फायर मार देना, मेरी गल नहीं मनदे।
Very nice, very nice, very nice. देखो जिंदगी में खुश रहना चाहिए, मेरी तरह पॉजिटिव रहो जैसे मैं हूँ, मुसीबतों का सामना करो जैसे मैं करता हूँ, और किसी से दिल ना लगाओ जैसे उसने मेरे साथ दिल नहीं लगाया। वो दोस्त जो खुद डिप्रेस्ड है और किसी भी टाइम रो सकता है।
आजा देख यार, हाँ, जिंदगी में खुश रहना चाहिए जैसे मैं रहता हूँ, हर वक्त खुश। कभी तूने मेरी आंख में आंसू नहीं देखा होगा, कभी कभी मेरी आवाज तूने इस तरह नहीं सुनी होगी। मुसीबतों का सामना कर, मुसीबतों का सामना करना सीखो और किसी से दिल ना लगाना
केड़ी देर।
जैसे उसने मेरे साथ दिल लगाया।
ओए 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 ओए, हाँ, हमारे दो ही होते हैं वैसे, जितना हमने फिट कर दिया। दिल तो मेरा चाह रहा है तीसरा भी करवा ले।
ओए अंकल जी, और ताके का स्टाइल लिखा हुआ है यार।
आ
ओ अंकल जी, आपका दिमाग आपके गिटों में तो नहीं आ गया है? ये बताएं जरा मुझे। कुड़ी कह रही है वो मुझे प्यार करती है और ਤੁਹਾਨੂੰ समझ ही नहीं आ रही। Are you crazy तो नहीं हो गए?
ओए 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 ओए, ढेर सारी तालियां, माशाल्लाह, क्या मजेदार टैलेंट है अली भाई का। अली भाई आपके लिए ढेर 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 सारी भरपूर दुआएं हैं।
बहुत शुक्रिया,
कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका हद कर दी का आज?
बहुत मजा आया ब्रो। मैं आपको बता रहा हूँ ना, एनर्जी वो खरबूजा खरबूजे को देख के रंग ब, आ, आ, क्या कहते हैं बदलता है, तो बिल्कुल वही बात है।
बदलता है
आपने इतना प्यार इतनी इज्जत दी तो मेरा तो ये फ़र्ज़ बनता था कि मैं उस चीज़ को रेसिप्रिकेट करूँ। उम्मीद करता हूँ हमारी ऑडियंस को पसंद आया होगा शो, और जितने घर देखने वाले जितने भी नाजरीन हैं उनको भी पसंद आया होगा।
नहीं, ये पहले ही आपके शुदाई थे, मुझे लगता है आप डबल शुदाई हो गए हैं। तो अली भाई thank you so much once again for coming to the show. अल्लाह ताला आपको बहुत खुश रखे, बहुत सारी तरक्की दे, आपके जो आगे प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं वो सुपर डुपर डुपर हिट हो।
Thank you Momin,
आप इसी तरह हंसते खेलते रहें, लाइफ इंजॉय करते रहें और आपकी लाइफ में आप कभी बोर ना हो, ये हमारी आपके लिए दुआ है। और मैं चाहता हूँ ये जो हमारी ऑडियंस है ये लोग भी इस तरह समा पे ग्यारह बजे आकर हद कर दी का सफ़र हमारे साथ इंजॉय करते रहें, क्योंकि यही ज़िंदगी है, क्या पता कल होना हो।
बहुत शुक्रिया।
ग्यारह बजे आ जाया करो, ग्यारह से बारह का वक्त मुझे दे दिया करो। बाकी एक बात याद रखना, मैंने कितनी दफ़ा बोला तुम्हें खुद नहीं पता तुम कितने अच्छे हो। तुम अच्छे हो, तुम कमाल हो, बस इस बात का यकीन कर लो, हंसते रहो। मिलूंगा आपसे हद कर दी के अगले एपिसोड में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, I love you.